हलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चनल अपना एक्जाम में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग एक बुक के बारे में रिव्यू करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यां से हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो पर्टिवलर्ड बुक है वो आपके लिए आपके एक्जाम के दृष्टी से कितनी उप्यूब थाबित होगी आपको ये बुक परचेज करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए यदि आप इस बुक को परचेज करना चाहते हैं तो इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिक्शन लॉक में मिल जाएगा इसके अलावा यदि आपको किसी बता का और भी डाउट हो तो आप हमें डिरेक्ली कॉंटेट कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो के लिए हमारी जो बुक होने वाली है वो होने वाली है रेलवे के लिए जो मैट्स की बुक है आधित रेंजन सर के लिए तुवारा दिखी गई है इसी बुक के बारे हम आज खोड़ा से डेटेल में जानने ही खोशिस करेंगे कि पिस प्रकार्ट इसका कंटेंट है क्या इसकी प्राइज है पॉंकों सी एग्जाब्स के लिए यह उने वाली है तो जैसा कि आप देख पा रहे हो आधित रेंजन सर के द्वारा रेलवे के लिए गणित की यह जो बुक है होने वाली है हिंदी माध्यम में यह बुक आपको अवलेबल हो जा गये हैं वो सभी इस बुक में आपको देखने को मिल जाएंगे चार हजार से ज्यादा multiple choice question आपको मिल जाएंगे और वो भी chapter wise प्रतेक चेप्टर की यह आप एक अच्छे से practice कर सकते हो बात करें कौन-कौन सी exams के लिए यह बुक जो है वो मैतिकून रहेगी तो आप NTPC, RPF SI, RPF Constable, ALP Technician, Group D, RRBJE और भी तमाम railway की द्वारा जो conducted exams होती हैं उनके आप तयारी कर सकते हो इस बुक के माध्यम से साथ ही आपको इस बुक के अंदर जो सबसे best जो चीज है वो यह है कि हर एक chapter का जो questions हैं उनको types में divide किया हुआ है हर एक कितने type के questions एक chapter के अंदर बन सकते हैं तो आपको हर एक type के questions जो है उनकी एक अच्छा जो बंच है वो आपको questions का वो आपको इस बुक में मिल जाएगा आप प्रते एक type के questions की practice अच्छे से आप कर सकते हो चैप्टर वाइज आपको test भी इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे practice sets आपको मिल जाएंगे बुक की यदि paper quality के बात की जाए तो एक अच्छी quality का paper जो है इस book में उप्योग किया गया है इस book की price की यदि मैं बात करूँ तो आपको ये जो book है 395 यानि की 395 रुपय में ये book जो है आपको मिल जाएगी इस book को आप online भी order कर सकते हो Amazon और Flipkart जैसी e-commerce website पे आपको ये book जो है available रहेगी साथ ही आगे बढ़ते हैं जैसे आप आगे देखोगे second page में आपको आधित रेंजन सर के बारे में एक छोटा सा introduction आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा उनके द्वारा कौन-कौन सी exam जो है वो qualify की गई है जैसे cgl, chsl, cpo, cds, three times उनोंने clear किया हुए उनको द्वारा जो score किया गया है math, English और reasoning में 50 out of 50 score उनका रहा है YouTube channel ranker Google पे आप इनको पढ़ाते हुए देख सकते हो आगे बढ़ते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि जैसे आप देख पा रहे हो index index में आपको प्रतेक chapter यहां पर include किया गया है आप देख सकते हो लगबग आपर 28 chapters जो है वो आपको देखने को मिल जाएंगे basic से लेके advanced math जो है वो आपको इस book में मिल जाएगी जैसे आप देख पा रहे हो हर एक chapter को type wise इसमें divide किया हुआ है जैसे प्रतिशत्ता जो है उसमें total 9 types के questions जो है आपको मिल जाएंगे लाब और हानी में total 12 types के questions आपको मिल जाएंगे बट्टा यानि कि discount में आपको लगबग 5 प्रकार के questions जो है आपको मिल जाएंगे चलिए आगे बढ़ते हैं आगे अभी हम देखते हैं प्रतिएक chapter जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जैसे हम first chapter के बाद करें percentage प्रतिशत्ता तो type first question जो है आपको देखने को मिल जाएगा काफे simple question है उसके बाद में type second दूसरे प्रकार के question इसमें direct आपको percentage निकालना है जैसे type first question होंगे इसमें सभी प्रकार के जो question है उसमें आपको direct percentage निकलना है 5650 का 15% बढ़ाने के बाद में कितना percent हमें मिलेगा यानि कि 5650 का आपको सीधा सीधा 115% आपको निकालना है इस प्रकार के type second question आपको दूसरे प्रकार के मल जाएगा जैसे आप देख second के भी इसी प्रकार से लगबग 57 question है type 3 के तो प्रते टाइप के question आपको देखने को मिल जाएगे हर एक chapter के last में आपको इसकी answer की मिल जाएगी तो आप directly यहां से practice भी कर सकते हो और यदि आपको किसी प्रकार के question में यदि आपको doubt है तो answer की के just बाद में आपको उस chapter के प् को यहां पर दिया हुआ है हर में खको दूसरे मेथर भी 6 कश कर सकते हो तो आपको अच्सकी इस को practice कर सकते हो हर एक चंपर के आपको इसी प् горक से questions मिल जाएंगे type wise और उनका solution आपको यहाँ पर मिल जाएगा smart approach जैसे मैंने आप बताया कि smart approach के साथ में इस तरीके से भी आप इसमें apply कर सकते हो जो कि आपके exam में काफी time जो है वो आपका बचाएंगे railway की exam जो है उसमें maths काफी important role play करती है और ज्यादा hard नहीं होती है मतलब काफी simple level आता है maths का और इस book के माध्धम से आप जो अपने maths है उसको काफी strong बना सकते हो तो मेरे साब से यह जो book है एक best option आपके लिए हो सकता है railway की तमाम प्रकार के exams के लिए के लिए है